हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Arvind Ayurveda health care में। दोस्तों, आज हम सरसों के पौधे के बारे में चर्चा करेंगे और यह शरीर में किस तरह फ़ायदा पहुंचाता है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। दोस्तों, सरसों का पौधा सर्दियों में सभी जगह खेतों में उगाया जाता है और इसकी व्यापक रूप से खेती की जाती है। लेकिन दोस्तों, आपने इसका केवल तेल के बारे में ही सुना होगा, लेकिन यह शरीर में कई प्रकार की बीमारियों को नाश करती है। इसके पत्तों से बनी सब्ज़ी को खाने से शरीर में फंगल इन्फेक्शन और यूटीआई से संबंधित सभी बीमारियों का नाश होता है। इसके पत्ते की सब्ज़ी खाने से त्वचा से संबंधित सभी रोगों का नाश होता है। यह दाद, एक्जिमा और खुजली से संबंधित सभी बीमारियों को दूर करती है। इसके फूलों का तेल बनाकर प्रयोग में लेने से जिस स्त्री को बांझपन की शिकायत है, उसके लिए यह दवा रामबाण इलाज है। इसका प्रयोग तेल को इसी पौधे के तेल में या रस, इस डंठल के रस में गर्म कर प्रयोग में लेने से सुबह शाम गर्म पानी के साथ इसका प्रयोग करने से यह स्त्री के गर्भ स्थापना करने में फ़ायदा पहुंचाती है। इसके डंठल का प्रयोग श्वास रोग को दूर करने में किया जाता है। इसका डंठल सूखते ही उसका धुआँ प्रयोग करने से सांस में होने वाली तकलीफ़ दूर होती है और इसके पत्तों के साथ काला नमक मिलाकर शरीर में जहाँ लगातार खुजली रहती है, वहाँ रगड़ने पर दो चार दिन में ही खुजली का नाश हो जाता है। शरीर में एंटीबायोटिक कैपेसिटी बढ़ाने के लिए इसके पत्तों का रस और फूलों का रस बहुत ही लाभदायक है। दोनों रोज़ाना एक एक चम्मच सुबह शाम प्रयोग करने से शरीर की एंटीबायोटिक कैपेसिटी बढ़ती है और ब्लड प्रेशर जिसका हाई रहता है, उसके लिए यह दवा रामबाण उपाय है। दोस्तों, हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिखाई देने वाले लाल बटन का प्रयोग करें, जिससे कि आपको रोज़ाना वीडियो अपडेट्स मिल सके।